स्वागत है। और आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर बेल आइकन नहीं प्रेस किया, ज़रूर कर लें ताकि आपको नई वीडियो सूचना मिलती रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के पहले हम कुछ कमेंट्स ले लें फटाफट। बाज नाइन एट नाइन एट साहब ने पूछा, अदानी ग्रुप फंडामेंटल्स पे नहीं ऑपरेटर्स के इशारों पे चलता है। मैं भी आपकी अच्छी स्टडी है, हो सकता है अदानी ग्रीन एनर्जी में कुछ ऑपरेटर्स होते हैं जो आ, घुस जाते हैं और किसी कंपनियों में शेयर को ऊपर ले जाना, फिर बेचना, फिर नीचे लाना, फिर कमाना, ऐसे में रिटेल इन्वेस्टर्स प्रॉब्लम में आ जाते हैं, उनका नुकसान होता है, तो ज़रा संभल के रहें। अच्छी चीज़ बताई आपने। नेहा तिवारी जी ने पूछा, why promoters are selling shares of Urja Global. तो ऊर्जा ग्लोबल एक मैंने जो वीडियो बनाया था इसमें तो मैंने बताया था कि दूर रहें ऐसी कंपनियों से, क्योंकि हो सकता है कि नुकसान हो जाए रिटेल इन्वेस्टर्स को। तो कोई भी शेयर इन्वेस्टर बेचता है या प्रमोटर्स कंपनी को चलाने वाले बेचते हैं तो उनको पैसे की ज़रूरत होगी। अब पैसा वो एक्सपेंशन में लगाते हैं कंपनी में या कहीं और ही लगाते हैं, ये तो नेहा जी मैं नहीं कह सकता। और ज्योति प्रकाश प्रधान जी ने यहाँ पूछा कि all stocks are good but missed Reliance Industries Limited, Relaxo Shoes, Hindustan Unilever Limited, VIP industry. Thank you sir. तो ज्योति प्रकाश प्रधान जी, पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि आप बहुत ही उस्ताद आदमी, माहिर आदमी हैं। आप बहुत अच्छा स्टॉक्स का सिलेक्शन जिस प्रकार से आप रिकमेंड करते हैं, तो लेकिन बहुत बड़ा हो जाता वन लाख का stock portfolio, इसलिए मैंने बहुत सारी कंपनियों को इंक्लूड नहीं किया। कोशिश रहेगी भविष्य में अगर दोबारा बनाता हूँ तो ज़रूर इनको इंक्लूड करूँगा, अगर इनके फंडामेंटल्स अच्छे रहे तो। तेजा एस साहब ने कहा, सर बर्गर पेंट्स के रिटर्न दो तीन साल में ऐसे नहीं हैं जो दस साल में है, तो क्या अच्छे स्टॉक्स हैं? तो देखिए <clears throat> सॉरी तेजा साहब, कभी-कभी क्या होता है कि कुछ कंपनियां दो तीन सालों में अच्छा प्रदर्शन नहीं करती और वही कंपनियां कभी चौथे साल में, पाँचवें साल में या छठे साल में इतना ज़बरदस्त रिटर्न देती हैं कि वो जो गैप होता है वो भर जाता है। जहाँ रही बात बर्गर पेंट्स के बारे में, तो एशियन पेंट्स, बर्गर पेंट्स ऐसी कंपनियां हैं, दिग्गज कंपनियां भारत की, जिनके प्रोडक्ट्स हमेशा डिमांडेबल हैं और घर घर में यूज़ होने वाले हैं। लोग अपने घरों को पेंट्स करते हैं, इंडस्ट्री को पेंट्स करते हैं और कुछ समय के बाद जब उनका फेड हो जाता है तो फिर से अगेन पेंट की ज़रूरत पड़ती है, नए घरों में भी आवश्यकता पड़ती रहती है। तो मुझे लगता है इनके प्रोडक्ट्स बिकते रहेंगे। मैनेजमेंट अच्छा है, फंडामेंटल्स भी अच्छे आ रहे हैं, तो अभी भविष्य में हो सकता है आने वाले समय में अच्छा रिटर्न दे सकती है। राजीव बी आनंद साहब ने कहा, sir one of video on Aditya Birla fashion and retail versus Page Industry please. ज़रूर बनाएंगे पेज इंडस्ट्री का, हालांकि मैंने एक वीडियो सोलो बनाया था। <clears throat> मनोज शाह के सामने पूछा, बहुत अच्छा photo, thank you very much. Vijay Bhandari साहब, what about negative news of deepak nitrite? Definitely deepak nitrite टूट रहा है काफ़ी अपने हाई से जो अभी बनाया था, और हालांकि फंडामेंटल्स के अच्छे आए, मैंने वीडियो भी बनाया है रिसेंटली, तो मुझे ऐसी कोई न्यूज़ भी नहीं पता पड़ी मार्केट में। मैंने काफ़ी कोशिश की जानने की क्या कारण है।
तो हो सकता है कि ऊपर के लेवल पर लोग प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हों, जो ट्रेडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, तो जब वो नीचे लेवल फिर आए तो फिर लोग फ्रेश बाइंग करेंगे तो ऊपर जाने की फिर संभावना है। कभी-कभी हो जाता है हैवी ट्रेडिंग की वजह से, प्रॉफिट बुकिंग की वजह से। और यहाँ पे सर Neogen पे एक वीडियो बनाइए ज़रूर, बिल्कुल बनाते हैं। Thank you Manoj Shah, Manoj Shakya साहब। चरण सिंह चौहान साहब ने कहा सर लिस्ट साफ दिखा दिखे ऐसा वीडियो बनाइए। बिल्कुल पूरी कोशिश रहेगी भाई, थोड़ा धुंधला हो गया उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, पूरा प्रयास रहेगा टेक्निकली। चलिए आज का जो स्टॉक लेते हैं हम Neogen केमिकल का, और Neogen केमिकल के पहले हम वेबसाइट पर चलेंगे, देख लेते हैं क्या है। <clears throat> Neogen one of the leading manufacturer of bromine based and lithium based specialty chemicals. Chemical की एक दिग्गज कंपनी है, हालांकि बहुत सारी कंपनियां हैं केमिकल में, बहुत ज़बरदस्त कंपटीशन भी है, लेकिन कुछ कंपनियां अपने अपने प्रोडक्ट्स में महारत उनको हासिल है, जिनके पास उनके पास ही जो लीडिंग है, जो विशेषता है उनकी, तो कुछ कंपनियों के प्रोडक्ट्स अपने जिन पे उनको विशेषता है, तो इनकी यहाँ पे one of the leading manufacturer of bromine based and lithium based specialty chemicals. अभी हाल ही में पिछले मंथ लिस्टेड हुई है मई में, और हम ज़रूर देखेंगे। प्रोडक्ट्स अगर हम देखते हैं तो organic chemicals, organo bromine compounds, alkyl bromine compounds, और भी इस तरीके से पूरी लिस्ट है जितनी केमिकल्स के प्रोडक्ट ये बनाते हैं। अबाउट अस में आते हैं, Neogen Chemicals Limited is the 27 year old company specializing in bromine based compounds, Grignard reagents and inorganic lithium salts. The company was founded by Mr. S T Kanani, a chemical engineer from IIT Mumbai. Given his long association with bromine, he is known as the bromine man of India. Wow. तो ऑब्वियसली ये इन पे महा दिग्गज प्रोडक्ट और बहुत सारी डिटेल्स है यहाँ पे। रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी ये करते हैं खुद ही, इसलिए कंपनी अच्छी है। Neogen chemicals limited का जो आज का भाव चल रहा है तीन सौ तीस रुपये, और आज है बारह जून दो हज़ार उन्नीस, समय हो चुका है ग्यारह बज के उनचास यानी उनसठ मिनट, यानी कि बारह बजने वाले हैं, और बाईस रुपये पचहत्तर पैसे अपसाइड है। वाह। प्रीवियस क्लोज यानी कल तीन सौ आठ रुपये के भाव पे था क्लोजिंग इसकी। और यहाँ पे अगर हम चार्ट पे आते हैं तो strong listing Neogen Chemicals debut with 17% premium, मतलब दो सौ इक्यावन रुपये के भाव पे ये लिस्ट हुआ था प्राइस। लो बनाते हुए 240 का और हाई बनाया था इसने यहाँ पे 334 का, यानी आज ही 12 जून को। तो आज काफ़ी भाग चुका है।
और जो फाइनेंशियल नंबर हम देख लेते हैं जो दिसंबर अठारह के मुकाबले मार्च उन्नीस में क्वार्टर के, दिसंबर अठारह में तिरसठ करोड़ की नेट सेल्स थी, वहीं हो गई नवासी करोड़ यानी अस्सी करोड़ के आसपास मार्च उन्नीस में। और नेट प्रॉफिट भी जहां चार करोड़ के आसपास दिसंबर अठारह में, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई आठ करोड़ के आसपास। और टोटल जो डेट है एक सौ पंद्रह करोड़ का है। अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं मार्च अठारह में अट्ठावन करोड़ की जो नेट सेल्स थी वही हो गई मार्च उन्नीस में नवासी अस्सी करोड़ के आसपास। और नेट प्रॉफिट में भी जहां मार्च अठारह में थी छः करोड़ के आसपास, वहीं आठ करोड़ के आसपास हो गई मार्च उन्नीस में। और ओपीएम मार्जिन में भी जहां यहाँ करीब ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट की अपसाइड है। तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छे रिजल्ट्स हैं। और बाकी हम डिटेल्स देख लेते हैं। मार्केट कैप है सात सौ छिहत्तर करोड़ की, एक microcap कंपनी है। और हाँ, यहाँ पे इसकी पी रेशियो 28.58 की है, अर्निंग पर शेयर है 10.48 और फेस वैल्यू 10 की है। और इसमें एक चीज़ और हम दिखा देते हैं कि अगर आपने एक लाख रुपए एक महीने पहले इस कंपनी में इन्वेस्ट किए होते तो आपका रुपया हो जाता है एक लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये, यानी सत्ताईस हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये का प्रॉफिट मिला आपको एक लाख पे एक महीने पहले। तो बेहतरीन रिटर्न है इस हिसाब से। तो दोस्त जिसने पूछा है हमसे आ, कि Neogen Chemicals के फंडामेंटल के बारे में बताया, तो अभी फ़िलहाल केमिकल की जितनी कंपनियां हैं, अतुल इंडस्ट्री दिग्गज कंपनी है, arti ind है, भगेरिया इंडस्ट्री है और deepak nitrite के बारे में भी हमने जो बताया, तो उसी प्रकार Neogen Chemicals भी अभी एक महीने पहले लिस्टिंग, लेकिन काफ़ी पुरानी कंपनी है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। अगर अभी इनके फंडामेंटल बहुत अच्छे आए हैं इस क्वार्टर के भी, मुझे लगता है आने वाले समय में केमिकल्स की microcap कंपनियां थोड़ा अच्छा करेंगी और केमिकल कंपनियां जो जिनके फंडामेंटल्स अच्छे उन्होंने काफ़ी अच्छा रिटर्न्स भी दिया है। अगर आप आरती या फिर अतुल इंडस्ट्री में देखते हैं तो ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, आपके पैसों लाख रुपए को करोड़ों में तब्दील कर दिया है रिटर्न वाइज। तो इस तरीके से अगर microcap कंपनियों में होता क्या है कि अगर किसी कारणवश सेंसेक्स में ज़बरदस्त गिरावट आती है तो इन पे भी दबाव बहुत जल्द बन जाता है और ये काफ़ी बुरी तरह टूटती भी हैं। तो इसलिए सावधानी से आप सिलेक्शन करें कोई भी स्टॉक का, अपनी अपनी स्टडी करें सूझबूझ के साथ, उनके प्रोडक्ट्स देखें और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा करें। Thank you for watching this video.